नमस्कार, स्वागत है आपका SPN9news में। मैं हूं आपके साथ श्रुति और बात करने जा रही हूं झारखंड की राजनीति को लेकर। झारखंड में आजसू और बीजेपी का गठबंधन टूट गया है। जी हां, बात कर रहे हैं झारखंड की राजनीति, जहां पर साल 2000 से आजसू और बीजेपी का गठबंधन चल रहा था, तो वहीं अब जाके आजसू और बीजेपी का गठबंधन टूट गया है। जिस तरह से महाराष्ट्र में शिवसेना और बीजेपी का गठबंधन टूट गया है। हमारे साथ इस प्रोग्राम में अमन जी है। अमन जी, स्वागत है आपका हमारे इस प्रोग्राम में। क्या कहेंगे आप इस बात?
देखिए बिल्कुल, जिस तरह से आजसू के बिना पहली बार चुनाव में उतरने जा रही बीजेपी, और ये बड़ी बात हो जाएगी। क्या बीजेपी जो सुदेश महतो हैं, इसके अध्यक्ष हैं पार्टी के आजसू के, उनके बिना एक मुकाम तलाशेगी, एक मुकाम बनाएगी? क्योंकि लगातार जिस तरह के तमाम सारे जो सहयोगी दल हैं वो अब लगातार बीजेपी की जो पकड़ है या जो उनके साथ चलने की जो रवायत थी उससे अब दूर हटते हुए नजर आ रहे हैं और लगातार अपना मुकाम अलग तलाशने की कोशिश कर रहे हैं। तो क्या ये होता हुआ नज़र आ रहा है कि बीजेपी के साथ उनको अपना भविष्य बेहतर नज़र नहीं आ रहा है, या बीजेपी कहीं ना कहीं उनके मन मुताबिक उनको सीटें देने में कोताही बरत रही है? क्योंकि ऐसा माना जा रहा था कि लगातार आजसू की तरफ से कि वो जिसे सीटों की मांग कर रहे थे बीजेपी उस पर एग्री नहीं थी। उसके बाद कहीं जाकर ये बात आई कि एक बार तो ऐसा लगा कि बीजेपी उनकी बातों को मान गई है और लगभग दोनों में कॉम्प्रोमाइज़ हो गया है और एक साथ दोनों चुनाव लड़ेंगे, लेकिन फिर अब मामला बिगड़ गया है क्योंकि बीजेपी की तरफ से कहा जा रहा है कि वो लगभग 80 सीटों पर अकेले चुनाव लड़ेगी, यानी कि इक्यासी विधानसभा सीटों वाले इस राज्य में बीजेपी ने घोषणा कर दी है कि 80 सीटों पर तो फिलहाल वो अकेले चुनाव लड़ती हुई नजर आ रही है।
जी।
इसका मतलब ये है कि ऑल झारखंड स्टूडेंट जो यूनियन है, यानी कि आजसू है, उसको फिलहाल इस बार अकेले चुनाव में उतरना है और वो बीजेपी के साथ नहीं जा रही है। तो बिल्कुल ये एक अलग तरह का मामला हो जाता है और साथ में ये भी सवाल खड़े करता है, जबकि अगर हम जो विपक्षी दलों की बात करें तो जिस तरह से वो संगठित होकर बीजेपी को पटखनी देने की कोशिश कर रहे हैं, चाहे वो कांग्रेस और आरजेडी और झामुमो के एक साथ मिलकर चुनाव लड़ने की बात हो या झारखंड विकास मोर्चा की बात करें, हम असदुद्दीन ओवैसी की ओवैसी की पार्टी आईएम की बात करें, वो भी कहीं ना कहीं अब झारखंड में अपनी किस्मत आजमाते हुए नजर आ रहे हैं। तो ऐसे में क्या ये बीजेपी के लिए बड़ा झटका नहीं है कि जिस तरह से उसके सहयोगी दल उसके हाथ से छिटक कर बाहर जा रहे हैं और कुछ नहीं कर पा रही बीजेपी, तो क्या ये एक बड़ी बात नहीं है उसके लिए कि लगातार वो अपने सहयोगी दलों के साथ में जिस तरह का रवैया अपना रही है, जिस तरह की बातें आपस में नहीं सुलझा पा रही है, तो कहीं ना कहीं ये अब बीजेपी के लिए ज़्यादा परेशानी के सबब बनता चला जा रहा है।
जी, साल 2000 में यहाँ पर बीजेपी और आजसू एक साथ आए थे, अब जिस तरह से महाराष्ट्र में जिस तरह से शिवसेना ने बगावत की, अब यहाँ पर देखा जा रहा है कि आजसू ने भी बगावत की है, तो क्या लग रहा है कि अब बीजेपी अकेले पड़ती हुई नजर आ रही है?
जी। जी बिल्कुल। नहीं, बिल्कुल, और सही बात है, आज 15 नवंबर का दिन भी है और आज ही के दिन 19 साल पहले झारखंड का उदय हुआ था, यानी कि अलग राज्य बना था। और उसके बाद से लगातार ऐसा कहा जाता रहा है और देखा जाता रहा है कि जो झारखंड की राजनीति है वो उथल-पुथल वाली रही है, उसमें कोई भी मुख्यमंत्री अपना 5 साल का कार्यकाल पूरा नहीं कर पाया। लेकिन हाँ, इस बार ज़रूर ऐसा हुआ है जो रघुवर दास हैं वो 5 साल पूरी तरह से पद पर काबिज रहे हैं। तो ये 19 साल के इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ है जब 5 साल कोई एक मुख्यमंत्री पद पर रहा हो। अगर चौदह सौ चौदह साल देखें तो 14 ईयर ऐसे रहे हैं जो लगातार कहीं ना कहीं पशुपेश में नजर आई है झारखंड की राजनीति। तो क्या इस बार फिर वैसे ही कुछ देखने को मिलेगा, क्योंकि बीजेपी से जिस तरह से छिटक कर दूर चली गई आजसू, तो कहीं ना कहीं राजनीतिक संकट तो कहीं ना कहीं खड़ा होता हुआ नजर आ रहा है बीजेपी के लिए, क्योंकि लगातार जब से इस राज्य का उदय हुआ है उसके बाद से आजसू और बीजेपी एक साथ मिलकर चुनाव लड़ते हुए नजर आए हैं। लेकिन इस बार दोनों की राह अलग है, दोनों की जो चुनाव एक दूसरे के खिलाफ लड़ने वाले हैं उसका भी कहीं ना कहीं एक दूसरे को नुकसान ज़रूर होगा। तो बिल्कुल बीजेपी के लिए ये किस तरह से देखा होगा, किस तरह से देखा जाएगा, क्योंकि लगातार वो पावर में है, तमाम सारे सवालों के जवाब भी उसको कहीं ना कहीं देने हैं। तो बिल्कुल जी।
लेकिन जिस तरह से राजनीतिक संकट सामने आ रहा है, क्या लग रहा है कि अब बीजेपी इसमें किन मुद्दों को उठाएगी? जिस तरह से वो बड़े-बड़े मुद्दे उठाती थी, अब किन मुद्दों पे वो चर्चाएं करेंगी?
जी। जी, बिल्कुल, और ये बहुत ही महत्वपूर्ण हो जा रहा है आपकी क्या जो आने वाले दिनों में जो चेहरा है झारखंड का, क्या वो अब जो रघुवर दास रहेंगे बीजेपी की तरफ से या एक बार फिर मोदी मैजिक की कहने को उम्मीद कर, करती हुई नजर आएगी बीजेपी।
जी।
हालांकि उतनी सफल नहीं हो पाई मोदी मैजिक या मोदी लहर की हम बात करें महाराष्ट्र और हरियाणा में, तो क्या अब बीजेपी रणनीति अपनाएगी? और सबसे बड़ा सवाल कि किन मुद्दों के तहत बीजेपी इलेक्शन में जाएगी, क्योंकि अगर श्रुति बात करें तो लगातार मंदी का दौर देखने को मिल रहा है, लगातार लोगों की नौकरियां जा रही हैं, बेरोजगारी अपने चरम पर है और तमाम और भुखमरी के मामले में भी देश कहीं ना कहीं और ज़्यादा अब ख़राब स्थिति में आता चला जा रहा है। वहीं अगर बात करें तमाम कंपनियां बंद भी हो रही हैं और इस तरह की लगातार जो है चीज़ें निकल कर सामने आ रही हैं, इसमें कहीं ना कहीं बीजेपी को घेरा जा रहा है। जो जो केंद्र में बीजेपी के जो विपक्षी दल हैं वो लगातार उन पर निशाना साध रहे हैं। तो ऐसे में बिल्कुल ये देखने वाली बात हुई कि बीजेपी झारखंड में किन मुद्दों के तहत जाती है और किस मुद्दों के तहत चुनाव लड़ती है।
जी, तो क्या ऐसा माना जाए कि जिस तरह से बेरोजगारी की समस्याएं बढ़ती जा रही हैं, पानी की समस्याएं बढ़ती जा रही है, तो क्या इन मुद्दों को लेकर यहाँ पर बीजेपी का साथ छोड़ा जा रहा है?
जी बिल्कुल। देखिए बिल्कुल, और बहुत सारी बातें इसमें इसके अलावा और भी हैं, जैसे मैं कह रहा हूँ बेरोजगारी की बात मैं कह ही रहा हूँ, आप शिक्षा की बात मैं कह रहा हूँ, जो ज़मीनी मुद्दे झारखंड में कहीं ना कहीं इन पे क्या रुख होगा बीजेपी का, क्योंकि 5 साल लगातार उन्होंने राज किया है इस राज्य के ऊपर, तो किस तरह से काम किया है, क्या उन्होंने किया है, वो रिपोर्ट कार्ड भी अपना देना पड़ेगा।
जी।
लेकिन साथ में ये ज़रूर कहा जा सकता है कि अब बीजेपी की राह उतनी आसान नहीं रह गई, क्योंकि लगातार जो विपक्षी दल हैं और खासकर आजसू भी अब उसके खिलाफ खड़ी हो गई है, तो ऐसे में बीजेपी के लिए सत्ता में लौटना उतना आसान नहीं रह गया है।
जी हाँ, अब जिस तरह से देखा जा रहा है, जो खबर सामने आ रही है कि बीजेपी और आजसू के बीच में जो गठबंधन था वो टूट चुका है। अब देखना दिलचस्प होगा कि आखिर झारखंड की राजनीति में क्या नया होने वाला है। आगे तमाम जानकारी के लिए बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।